Namskar Dosto, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Ace Cleaner एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि Ace Cleaner एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइस आज की इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Ace Cleaner एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Ace Cleaner एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन की रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको 661 रिव्यू देखने को मिल जाते हैं, 3 प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है, 5 लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन को 4.0 स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको Ace Cleaner एप्लीकेशन को ओपन करना है। Ace Cleaner एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Ace Cleaner एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्वैप करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की जो भी जंक फाइल है, जो भी जंक एप्लीकेशन है वो सारी यहाँ पर क्लीन हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर आपको स्वैप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की जंक फाइल क्लीन हो चुकी है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। ऐड को क्लोज करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बूस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको बूस्ट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल बूस्ट हो रहा है और ऑप्टिमाइज हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप अपने मोबाइल को बूस्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको वीपीएन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वीपीएन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Ace Cleaner एप्लीकेशन में फ्री में फास्टेस्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको कनेक्शन रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Ace Cleaner एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर अपने मोबाइल में कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है।
ऐड को क्लोज करने के बाद गए यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Ace Cleaner एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं और उसे यूज करने के बाद उसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो गए यहाँ पर आपको टेक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो गए यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Ace Cleaner एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं और उसे यूज करने के बाद उसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो गए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गए यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Ace Cleaner एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर अपने मोबाइल में डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप स्मार्ट सर्वर को अपने मोबाइल में डिस्कनेक्ट कर सकते हैं।
It's not just about software.
इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सीपीयू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल ज़्यादा गर्म होता है, ज़्यादा हीट होता है, तो इस ऑप्शन को यूज करने के बाद गाइस यहाँ पर अपने मोबाइल को ज़्यादा हीटिंग से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और ज़्यादा हीट नहीं होगा और ज़्यादा गर्म नहीं होगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं सीपीयू ऑप्शन को यूज करने के बाद गाइस यहाँ पर अपना मोबाइल ज़्यादा हीट होता था वो हीट होना बंद हो जाएगा और ज़्यादा गर्म होता तो वो गर्म होना बंद हो जाएगा। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की बैटरी ज़्यादा खर्च होती है, तो इस ऑप्शन को यूज करने के बाद अपने मोबाइल की बैटरी को सेव कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप बैटरी सेवर को यूज करने के बाद अपने मोबाइल की बैटरी को सेव कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Ace Cleaner एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।